कहीं दूर एक गांव में गरीब भाई बहन रहा करते थे। उन दोनों का नाम कीर्ति और बालू था। उनके माँ बाप के देहांत के बाद वे दोनों अनाथ हो जाते हैं। पर जब भी कोई उन्हें अनाथ बच्चे कहते थे तो उन दोनों को बहुत ज्यादा गुस्सा आता था।
आंखें कमजोर हो तो चश्मा लगा कर देखिए, मेरे साथ दीदी है, भला मैं अनाथ क्यों हूँ?
इस तरह बालू अपना गुस्सा जताया करता। यही बात जब कीर्ति से कही जाती, अपने सुस्त आंखों से इस तरह हमें मत घूरिए, मेरे साथ मेरा भाई है, मैं भी अनाथ नहीं। इस तरह अपना गुस्सा जताया करते। इसी तरह वे दोनों अपने एक झोपड़ी में रहते हुए जब काम मिलता किया करते और नहीं मिलता तो भूखे ही सोया करते थे। हर रोज की तरह वे दोनों गांव के एक पेड़ के नीचे खड़े राह देख रहे थे कि कहीं उन्हें कोई काम मिल जाए। बहुत समय बाद बालू ने कहा,
दीदी आज अब तक हमें कोई काम ही नहीं मिला ना?
यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा बालू। हर रोज हम यहाँ पर आकर खड़े होते हैं तो हमें कोई ना कोई काम मिल जाता है। काम करवा के हमें पैसे दिया करते, पर आज अब तक हमें किसी ने नहीं बुलाया और इसीलिए पैसे भी नहीं मिलेंगे।
लगता है आज हमें देर हो गई।
नहीं भाई, हम हर रोज की तरह ही तो आए हैं।
ठीक है दीदी, हम खुद ही जाकर पूछते हैं।
हम पहले किसके घर जाए भाई?
हमसे जो हर रोज कुएं से पानी निकलवाती है उस दुर्गा आंटी के पास चलते हैं।
दोनों भाई बहन दुर्गा के घर के लिए निकलते हैं। वहाँ उसे आवाज लगाते हैं। उनकी आवाज सुनकर दुर्गा बाहर आई। माई, पानी लाए आपके लिए? बेटा कीर्ति, आज पानी की जरूरत नहीं। पानी के लिए मनाकर दुर्गा अंदर जाकर दरवाजा लगा लेती है। उसके बाद बच्चे न्यूज़पेपर मंगवाने वाले माधव अंकल के पास गए। वहाँ पहले से ही मास्टर माधव न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे। उन्हें अखबार पढ़ता देख कीर्ति और बालू वहाँ से वापस जा रहे थे। उनको जाते हुए माधव मास्टर ने देख लिया और उन्हें आवाज देकर बुलाया। वे दोनों माधव जी के पास आए। क्या बात है, भाई बहन इस तरफ आज कैसे आए? मास्टर जी, आपके लिए अखबार लाने की सोच रहे थे। अच्छा, दरअसल आज से तुम्हें ये काम करने की जरूरत नहीं, मैं ही खुद अपना पेपर लाया करूँगा, मेरा भी थोड़ा चलना हो जाएगा। मास्टर की बात सुन कीर्ति और बालू बिना कुछ कहे वहाँ से जा रहे थे। मास्टर ने उन्हें फिर से आवाज दिया। वे दोनों वापस वहाँ आए। मास्टर जी उन्हें दस रुपए निकालकर दे रहे थे। ये देख उन दोनों ने मना कर दिया।
बिना काम किए हम पैसे नहीं लेते, गलत मत समझिए मास्टर जी। आप हमें कोई काम दीजिए, वो करने के बाद हम आपसे पैसे लेंगे, तब दे दीजिएगा।
ऐसा कहकर वहाँ से चले जाते हैं। इसी तरह वे हर रोज जिनका काम करते हैं वहाँ काम की तलाश में जाते हैं, पर किसी ने भी उस दिन उन दोनों को कोई काम नहीं दिया। वे दोनों थक हार कर वापस पेड़ के पास आए। वे दोनों पेड़ के नीचे बैठे रहे। बालू को बहुत भूख लगी थी। वो बात अपनी दीदी को बताना चाहता था, पर वो कह नहीं पाता। ऐसे ही समय बीत रहा था। कुछ एक घंटे के बीत जाने के बाद दूर से कहीं कृष्णा नाम का एक आदमी अपने ठेले पर रसोई का सामान रखकर उसे ढकेलते हुए पेड़ के पास आया। उसके पीछे पीछे ही उसका बेटा वीर एक मोटर बाइक पर आ रहा था। वो अपने पिता को कुछ कहकर धमकी दे रहा था। अगर आपको बहू की बात सुननी है तभी आप घर वापस लौट कर आ सकते हो, वरना अपना रास्ता नापो और चले जाओ माँ के पास। वीर की बातें सुनकर कृष्णा बहुत दुखी हो जाता है। इतने मुश्किल हालातों में तुम्हें पाल पोस कर बड़ा करने का ये सिला दोगे तुम अपने पिता को? पिता की बातों का उस पर कोई असर नहीं होता। अपनी बीवी के बातों में आकर अपने बूढ़े बाप को पैसों के लिए ऐसे सताना, वो भी बुखार में तड़पते हुए पिता को पैसों के लिए यूं प्रताड़ित करना, ये कितना सही है। देखो पापा, ये सब मैं नहीं जानता। जितना तुम्हारे बहू ने कहा है उतना अगर तुम पैसे लेकर आ सकते हो तभी घर लौटना। वीर ने ऐसे कहा और वहां से चला गया। कृष्णा ये देखकर बहुत दुखी हो रहा था। ये जानकर कीर्ति और बालू उनके पास आए। उन्हें दिलासा देकर उनकी सारी बात जान ली। बुखार से तिलमिला रहे कृष्णा को उन्होंने एक जगह बिठा दिया और उनके ठेले पर फ्रेंच फ्राइज बनाने लगे।
आइए भाइयों आइए, दादाजी के ठेले पर गर्मा गर्म मसालेदार आलू भजे और फ्रेंच फ्राइज खाइए, आइए।
इस तरह बालू ने सभी को आवाजें लगाई। उसकी आवाज सुनकर कई ग्राहक वहां पर फ्रेंच फ्राइज खाने आए।
देखा दादाजी, आपके फ्रेंच फ्राइज बहुत ही स्वादिष्ट थे, इसलिए बहुत सारे बिक गए। आपको पैसे भी बहुत मिले हैं और अंधेरा भी बहुत हो चुका है। अब आप घर जाइए। और हाँ दादाजी, हमने आपका काम किया ना, तो हमें सौ रुपये और पचास रुपए के फ्रेंच फ्राइज बांध कर दे दीजिए ना।
मासूम बालू के ऐसे पूछने पर कृष्णा को उन पर दया आई और उनके बारे में सब कुछ जानना चाहा। बच्चों से बात करने के बाद कृष्णा को ये पता चला कि उनके आगे पीछे कोई नहीं, इसीलिए कृष्णा ने एक फैसला किया। पैसों से ही रिश्ता रखने वाले बेटे के साथ रहने से तो तुम जैसे अनजान बच्चे जो इंसानियत के रिश्ते से मेरी मदद कर रहे हो, मुझे लगता है तुम्हारे साथ रहना ही बेहतर होगा। यही बात उसने बच्चों से कही।
बच्चे ये बात सुनकर हर्षित हो उठे।
फिर दादाजी, आपके बेटे ने देखा तो?
ऐसे बालू ने पूछा। वो नहीं आएगा, क्योंकि वो जानता है कि उसके पापा के पास अब पैसे नहीं, और जब पैसे ही नहीं तो वो अपने पापा के पास भला क्यों आएगा। वो ये सोच लेगा कि कमाई नहीं हुई इसलिए मैं घर नहीं गया। कृष्णा की कही बातें बच्चों के भी समझ में आई। उस दिन से वे तीनों एक दूसरे के साथ एक ही झोपड़ी में रहने लगे। बच्चे कृष्णा के ठेले पर फ्रेंच फ्राइज बनाते हुए अपना गुजारा कर रहे थे। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और कमेंट करना। ऐसे इंटरेस्टिंग स्टोरीज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching. Balu और कीर्ति अनाथ बच्चे थे। अपना जीवन गुजारने के लिए वे दोनों छोटे गांव से एक बड़े शहर के लिए निकले। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वहां क्या करे। काम की तलाश में वो हर जगह भटकने लगे। छोटी मोटी दुकानों से लेकर बड़े होटलों तक घूमते रहे, पर उन्हें कहीं काम नहीं मिला। बेचारे दोनों भाई बहन बहुत दुखी होकर एक पेड़ के नीचे बैठकर रो रहे थे। दोनों को भूख के मारे पेट में चूहे दौड़ रहे थे। भूख से दोनों तिलमिला रहे थे। रो रो कर ही अपने आंसुओं को पीकर पेट भर रहे थे। तभी वहां पर एक औरत खाना लेकर आई और पेड़ के पास उसे रखकर बच्चों से कहा, बच्चों, तुम लोग यहाँ बैठो मत। यहाँ हर रोज एक सांड आता है, खाकर यहीं विश्राम करता है। वो बड़ा ही घमंडी है, उससे बच के रहना। वो सांड इतना खतरनाक है कि हर किसी को डराकर दहशत फैला रहा है। इसीलिए सब अपनी तरफ से जितना बन पाए उसे खाने के लिए देते हैं। ऐसा कहकर वो औरत वहां से चली गई। बच्चे खाने की ओर नजर गड़ाए बैठे थे। बहुत देर तक वहां कोई नहीं आया। बालू ने कहा,
दीदी, लगता है आज वो सांड नहीं आएगा। मुझे बहुत भूख लगी है, मैं खा लूं?
कीर्ति ने कुछ देर सोचा, फिर बाद में उसने भी हाँ कहा। उसके बाद वे दोनों खाना लेकर खाने लगे। तभी वहां पर वो सांड आ जाता है। बच्चों को उसका खाना खाते देख भड़क जाता है। वो दौड़ते हुए आकर सींग से बालू को वार करता है। बालू उछलकर दूर गिर जाता है। उसी तरह उसने कीर्ति को भी उछाल कर फेंक दिया। ये सब होते हुए वहां खड़े लोग निस्सहाय होकर देख रहे थे। अरे रे, मैंने इन बच्चों को पहले से ही बता रखा था इस सांड के बारे में। पता नहीं ये खतरनाक सांड बच्चों के साथ अब क्या करेगा। हे भगवान कहकर तमाशा देखने वाले ही हैं लोग सारे, कोई उन बच्चों को बचाने वाला नहीं।
दीदी, दीदी, दीदी।
यूं बालू जोर जोर से चीख रहा था। कीर्ति भी बहुत डर गई थी, पर किसी भी तरह अपने भाई को बचाने के लिए कीर्ति उस सांड के सामने आई। कीर्ति ने सांड के सींगों को कसकर पकड़ा।
ये दृश्य देखकर वहां खड़े लोग चौंक गए। कीर्ति उस सांड के ऊपर चढ़कर उसके सींगों को कसकर पकड़कर झुका दिया। आखिरकार सांड थक कर नीचे गिर गया। वो थोड़ा भी हिल नहीं पा रहा था। तब वहां खड़े लोगों ने कहा, बेटा तुम तो बहुत होशियार हो और बहादुर भी हो। इस तरह कीर्ति की सराहना करने लगे। वो सांड अब घबरा कर रह रहा था। कीर्ति पड़ोस वालों से थोड़ा पानी लेकर आई और उस बाल्टी को सांड के आगे पीने के लिए रख दिया। सांड ने पानी पीना शुरू किया। कीर्ति उसे सहला रही थी। कीर्ति जब उस सांड को सहला रही थी तब सांड को वो बहुत सुकून दे रहा था, क्योंकि तब तक सांड को कभी भी प्यार का अनुभव नहीं हुआ था। कीर्ति का सांड के लिए इतना प्यार सांड को बहुत भावुक कर देता है। उसके आंखों में आंसू आ जाते हैं। वहां खड़े सभी लोग कीर्ति को बहुत सराहते हैं। तुमने इस सांड को अच्छा सबक सिखाया, तुम्हारा इसके लिए बहुत धन्यवाद। अब हम सब निडर होकर अपने काम कर सकते हैं। तुम्हारे इतने अच्छे काम के लिए तुम्हें हमारी जब भी जरूरत हो बता देना। उन लोगों के ऐसा पूछने पर दोनों बच्चों ने रोते हुए अपनी सारी बात बताई। उन बच्चों का दुखड़ा सुनकर उन लोगों को दया आई और उन्होंने कुछ रुपए उनको दिए। बच्चों चिंता मत करो, मैं तुम दोनों के लिए खास एक सब्जियों की दुकान लगा कर दूंगा। इस तरह उन लोगों ने बच्चों को धीरज दिया। अगले ही दिन उस आदमी ने बच्चों के लिए एक ठेला लगा कर दिया। सांड कीर्ति के प्यार के आगे उसका गुलाम हो चुका था। अब वो सांड किसी को कोई भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाता था। उसके इस बदलाव के कारण लोग उसे बहुत प्यार करने लगे और उसे खाना देने लगे। ये सब सांड को बहुत अच्छा लग रहा था। उसे लोगों का प्यार भी मिल रहा था और भरपूर खाना भी। इतने प्यार को पाने की वजह कीर्ति थी, इसीलिए सांड उन दोनों के साथ बहुत प्यार से रहा करता। उनका कहा सब माना करता। ये सब देख वहां के लोग कहते, देखा उस सांड में कितना फर्क आया है। न जाने ये बच्चे कहाँ से आए हैं। आज तक इस गांव में जो कोई न कर सका वो बच्चों ने कर दिखाया। बहुत ही बढ़िया काम किया है बच्चों ने, और वो लड़की बड़ी बहादुर है। इस तरह कीर्ति की बहादुरी की बातें और सांड की अच्छाई की बातें सारे गांव वाले करने लगे। गांव वालों की सहायता से मिले उस काम को वे दोनों बहुत अच्छे से निभाते थे और उसी से कमाए पैसों से वे दोनों उस गांव में खुशी से रह रहे थे। तब कीर्ति और बालू उनके भूख मिटने के कारण बने उस सांड से कहते हैं, उस दिन जो तुमने किया उसी की वजह से आज हम दोनों की जिंदगी संवर गई है। तुम्हारा बहुत धन्यवाद, और उस दिन तकलीफ पहुंची हो तो हमें माफ करना।
ऐसा कहकर कीर्ति और बालू उस सांड को सहलाने लगे और उसका आभार प्रकट करने लगे। सांड ने भी अपने मन में सोचा, प्यार क्या है यह ना जानने वाले मुझे तुम सबका इतना प्यार मिला, इसके लिए मैं भी तुम सबका बहुत आभारी हूँ। ऐसा सोचते हुए उसने खुशी के आंसू बहाए। इस तरह कीर्ति और बालू के प्यार से बदला हुआ सांड वहीं पर जो मिलता उसे खाकर खुशी से रहने लगा। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और कमेंट करना और हाँ, ऐसे इंटरेस्टिंग स्टोरीज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.